एक राइट का 30 रुपए, 40 रुपए, 35 रुपए या अपना महिनवारी की इसाफ से 10,000 रुपए, 15,000 रुपए नमस्कार मेरे प्यारी साथियों, हमारे इस नए व्लोग में आप सभी का स्वागत हैं और आप सब कैसे हैं, आसा और उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग अच्छे ही होंगे और भाईयों, आज हम एक नए टॉपिक पर वीडियो बनाने वाले हैं वो टॉपिक यह हैं, भाई बहुत से हमारे सब्सक्राइबर हैं, जो कमेंट कर रहे हैं एक नएपर सब्सक्राइबर हैं, भाईयाबर हैं, भाईया वीडियो बनाईए अपरेटर बिल क्या होता है जो कि उसका एक क्लैब होता है उसकी एक निर्धारिक प्रत्रिया होती है एक निर्धारिक बुकिंग होती है कि दस बुकिंग पे इतना जैसे कि हम ओला का एक जामपल देते हैं ओला इस समय दे रही है दस बुकिंग पे 200 रुपए अभी कम कर दिये हैं अलग अलग सहर में अलग अलग इंसेनटिव होता है लखनों का दूसरा है, हमारी कानपुर का दूसरा है हम बात करते हैं कानपुर की تو कानपुर में 10 बुकिंग पे 200 रुपए इस्ष्टा देगी मालु कि 10 बुकिंग हमने की है पैसा ही पैसा होगा। जो कि एक निर्धारी बुकिंग पर दी जाती फिर उसके बाद आगे बढ़ाते हैं पंद्रा बुकिंग पर लोग दे रहे थे तो टोटल तो मिल चुका है तो कोई बाती नहीं ग्यार भी करेंगे बार भी करेंगे तेर भी करेंगे चोद्वी तक हमारी वही इंसेंट्व होने वाला है टोटल यह आपरेटर बिल से अलग होता है यह हमारा जो है इसको इस्ट्रा इंकम हम बोल सकते हैं जो कि कंपनी की तरफ से जिया जाता है अलग-अलग कंपनियों का अलग-अलग इंसेंट्व होता है उबर का अलग होता है हलां कि उबर न यहां पर भी खत्म कर रखदा है बसक्त कर रहें नोरा कि बात कर रहें हैं ऑला का जुए वो हम इसकी जूट भी लगा देंगे आप देख लीजिए का 10 भुकिंग यह और 15 भुकिंग में कितना है अब दूसरी बात पर आते हैं भाई कि दूसरी बात यह की अपना टेक्स और कमिशन वेगरा घटा के जो हम लोग वह बनाती है जो बनाती है जो इसे कि मालों कोई हमने की है 10 किलो मेटर की राइट की यह 10 किलो मेटर में टोटर अर्निंग हमारी हुई है मान के चलो 250 रुपए तो 250 में पूरे तो हमारे पैसे हुए नहीं उसमें से कमपनी टेक्स का भी काटेगी और जो है अपना कमीशन भी काटेगी तो कमिशन और टेक्स बीज परसेंट रटा देते हैं 20 से 30 परसेंट कमिशन का भी उसका मिला के तो माल लिए डाइस होग में जो है लगबग जो है कि मलग जो 60-70 रुपए कंपनी ने काट लिए टेक्स और अपना कमिशन मिला के अरे 100 रुपए में माल लेते हैं दस किलोमेटर का डेवर सो हमको दिया सब रुपए जो है अपना उन्होंने काट लिए जो कि 20 से 30 परसेंट उनका कमिशन होता है और 5 से 7 परसेंट उनका टेक्स होता है और बीमा वगएरा कभी होता है और कभी कभी कैंसलेशन चार्ज भी जूड़ा होता है उसमें तो वो जो हम बुकिंग की डिटेल में जाएं कभी कभी क्या है सर्च लग जाता है हम लोग को कम दूरी का कम समय में ज्यादा अच्छा भाड़ा मिलता है जैसे कि सालक बहुत तेज है या पीक टाइम है सुबह से 10 विज़ आके दुपार के 12 वज़े तक या साम के 6 विज़ आके रात के 10 विज़ तक ये कुछ ऐसे तो ऑपरेटर भी हम बढ़ मेके मिलता है तो टो अपरेटर बिल जहोंता है było हम लोग का होता है उसमें से हमको CNG निकालने पड़ती है, गाड़ी का maintenance, ड्राइवर के खर्चा, ये सारे कुछ maintain करते हैं, commission वगएरा काटके, तो हम लोगो को क्या है, हम बार बार अपनी वीडियों बताते हैं, कि operator हमारा इतना हुआ, operator वो बिल है भाई, जो की हमें प्राफ होता है, समझे रहे न, मतलब operator को अगर हम ऐस ड्राइवर हैं, तो ड्राइवर को भी पूरा नहीं मिलेगा, ड्राइवर का तो जो operator से तैं होगा, owner से, गाड़ी मालिक से, एक राइट का 30 रुपए, 40 रुपए, 35 रुपए, या अपना महिनवारी की इसाफ़ से 10,000 रुपए, 15,000 रुपए, 12 घंटे का, जै आना चाहेंगे, कि जो भी हमारे ओला उबर में 20 समय गाड़ी चला रहे हम तो कानपर के रहने वाले हैं, छोटा से सहर है, नहीं, ना यहां धंग से एयरपोर्ट हैं, ना ही बड़े-बड़े आउफिस हैं, तो काम तो यहां पर बहुत काम आ रहा है, वैसे तो अच्छा का मारा था, लेकिन हमारी आउट इस्टेसन इसमें नहीं आ रही है किसी कानपर, और लॉगिन रहीते हैं, काम नहीं हो पाता है, तो कल भी किया था मालनो 600 रुपए का काम, आज भी करते तो 600 रुपए का काम करते, यह बचत बता रहे है 600 रुपए, वैसे तो 900 रुपए का में खज़ा, तो यहीत तो सोच्कि आज मैं वने गाड़ी नहीं निकाली, आज हमारी गाड़ी घर पर ही खड़ी है और हम गःय पे थे, तो आज पार, अलग हटके बंच, काम वागयरा, तो है नहीं, आज कि प्षले काफी दुनों से काम वागयरा तो है नहीं, बाद ऐसा तो आज कम कर देगा मन हुआ नहीं भाई तो आज हमने लगा दे छुट्टी और छुट्टी भाई आज हम सारा दिन बहुत सोते ही रहे काम वगारा कुछ किया नहीं बुकिंग भी इंतफाक से नहीं आई अभी बुकिंग आई भी थी कस्टूमर के पास मिलाया फोन दो बार लेकिन कस्टूमर ने रिसीब नहीं किया फोन अरे टेंचन नहीं लेनेगा अपूने नहीं तो हमने का चलो हटव साइज नहीं जाना तो पता नहीं वो जाता भी ना जाता हमारा आना जाना खराब जाता इस वज़े से हम सोच रहे भाई कि चलो ठीक है आज की दिन छुटी लगा लेते हैं जब काम आएगा तो राद दिन मेहनत की जाएगी अपनी गाड़ी है उसमें कोई इसा तो है नहीं आज नहीं चलाए तो भाईयों हमने जो कांटेंट पर वीडियो बनाया है प्लीज उस कांटेंट को ध्यान से देखिएगा जो हमारे नए भाई है जिनको जान करी चाहिए थी हमने आपकी डिमांड पर जो है वीडियो बना दी है आई होप कि भाई यह वीडियो आप लोगों को पसंद सबसे पहले वीडियो आप तक पहुंचती रहे हम इसी तरीकी के वीडियो और बनाते रहेंगे जानकारी भरी जिससे की हमारे जो नए भाई लोग है अच्छे अच्छी जानकारियां उन तक पहुंचती रहे मिलती रहे उनका ज्यान बढ़ता रहे भाई ओला उबर के प्र प्रफी कुछ सुधरेगी और काम हम लोगों का बढ़ेगा तब गाड़ी लेने के बारे में आप सो सकते हो फिलाल अभी तो सही समय नहीं है दीन साथ से काम है भाई कि हम लोग तो पुराने हम लोग पास काम नहीं है तो नए लोग गाड़ी ले लेंगे फिर उनको किसनी दि चैनल है या जो ड्राइवर लोग रोड पर घूमते हैं आपको मिल जाते हैं आपके जान पैचान वाले गली महले वाले गाउं वाले आपके मित्र यार दोस्त जो भी हो उनसे फीड़बैक जरूर लें और उसके बाद ही अपना डिसीजन लें गाड़ी लेना है या नहीं लेना है तो कौन सा समय सही रहेगा गाड़ी लेने के लिए या कौन सी गाड़ी सही रहेगी ठीक है ना तो आसा और उमिद करते हैं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी तो ठीक मेरे प्यारे भाईयों आज के ब्लॉग में बस इतना ही कल मिलेंगे एक नए ब्लॉग क साथ में तब तक हमारे सभी भाईयों को राम राम सुबरात्री गुड नाइट ओके टाटा